कहते हैं जब इरादे कमजोर होने लगते हैं तो आस्था मजबूत होती जाती है कई बार कदम डगमगाने लगते हैं तो भगवान और याद आने लगते हैं और असर में होता ये भी है ना कि जब हम ठकार जाते हैं तो हमारे पास आखरी जो चारा होता वो हमेशा भगवान ही होते हैं भगवान आपको संबल देते हैं भगवान आपको आगे बढ़ने की प्रेंडना देते हैं और ये बाते में यहां खड़े होकर इसलिए कर रहे हैं, क्योंकि यह टनल जो आप देख रहे हैं, यह इस टनल पर 12 दिनों से पुरे देश की नजरे हैं, 41 मजदूर इस टनल के अंदर फसे हुए हैं, और आज 12 दिन हैं, तमाम एजिंसियां जो हैं वो काम कर रही हैं, लेकिन एक होता है ने कि बस कुदरत का साथ होर मिल जाए, तो शायद कल के निकलते वो आज बहार निकल जाएं, अब यह टनल के बगल में जरा भी छोटा सा मंदिर देखिए, यह छोटा सा मंदिर आज कल जो भी इस टनल के अंदर जाता है, वो चाहे मुख्यमंत्री पुशकर सिं जब आप इस इलाके में आ जाएंगे ना, तो लोग आपको भौकनाग बाबा के बारे में बताने लगते हैं, जो यहाँ के इश्ठ हैं, जो यहाँ पूजे जाते हैं, और यही एक लोगों में ये भी एक प्रश्नी धारना थी, कि नया काम कोई शुरू किया जाए, या कु जो लोटा सा मंदिर यहाँ पर बनाया गया, फिलहाल टेंप्रेरी मंदिर जिसे कहा जा रहा है, जब टरनल पूरी हो जाए, कि तो एक बड़ा मंदिर बनाया जाएगा, ऐसी भी बाते आ रही है, अब लेकिन कहानी क्या है बोखनाग बाबा की क्या है, इनके पीछे का तो बोखनाग को सिरपल नहीं फाड़ा, सीस नहीं जुकाया, सब सी पहले एक गलती है, इनकी इनोंने सोरंग सोर कर दिया, पर इनोंने देवतों के नाम नहीं लिया, इनोंने बोला देवता क्या चीज होती है, इनोंने बोला देवता क्या चीज होती है, पर वोखनाग ऐसी है हम आरे ने सब कर देता है इन्होंने आज आपना पर्चा दिखा दिया वह धामी आओ यू डेम आओ इस डेम आओ यो किसे को नहीं तुर्च अपने उन्होंने अपना परचए दिखा दिया। इसका मेला होती है। इन्होंने साधी हो रहे थी। इन्होंने सारी बरात घेर दिया। साधी वाले ने आपने बाटा बदल दिया देवता को बोल कि जब मैं वहां से वापीस आओंगे ता मैं आपको शिरपल देंगे बक्रा देंगे इसलिए वो दोस्रे रस्ते चले गए रो दोस्रे रस्ते से आया तो उन्होंने सांप बनके सारी बरात बार अब इसी सैना घेर आपने पर्चा दिखा दिया आपने पर्चा दिखा दिया बास अब आगया आप बोलो भाई मैं जा रही थी तो बारात ने मांगा कि जब हम वापस आएंगे तो हम आपको श्रिफल चड़ाएंगे हम आपको और और बक्रा क्योंकि यहां पर तब बली की प्रिफा भी रहती थी तो वो भी चड़ाएंगे लेकिन आते वक्त क्या हुआ कि उन्होंने रास्ता बदल दिया और अपना जो प्रण था जो कहा था भगवान को वो पूरा नहीं किया तो भगवान क्यूंकि नाग रूप में हैं तो उन्हो फिल को णोने सांब भन के सारी बगत गेर दिया सारी बद्रात ही खटम कर दिया हाँ हहां तवी भेंकर देवता है विचार हम मानते है इनको हमारा इस्ट देवता हए इनको क्या लग रहा है अब जब ये जब सबस्ты मैं वहांगराक नमन करता हूं और मश्रक्ष परढरा पुल अब्धिर बन गया है और आप जो है आने जाने वाले जितने चाहे काम करने वाले हो सब्सक्राइब कर दिया कि मंदिर बन गया है तो सुरक्षित आजाएंगे कामरो पसंद को कहुंगे जड़ा जो लोग बात कर रहे हैं जड़ा इनकी बाते भी सुनवाएं और दिखाएं कि भाव क्या है जब वो अपने देवता के बारे में बात करें आप कुछ बता रहे हैं जी मैं बोला कि परसा हूँ जब क्या हुआ कि अंदर काम निवा पा रहा था तो फिर हम लोग नहीं यहां पर यह कहा कि जो पीम हैं यहां के उनको प्रोजट मने जाएंगे उसको उनको बुलाया कि सुबह नहादो के आना तब सुबह नहादो के आये नहादो के तब पिर अगर यह बच जाएंगे तो मंदिर बने गया है कि आपको लग रहा है कि अभी देवता जो है इसी लिए परसों उस पर देखा तो हमें पहले आज समय नहीं था विस्वास नहीं था जबने परसों उनको देखा वीडियो देखा तो बहुत मलग फुसी हुई आप मानते हैं इस बात को कि आप मंदिर जो है वो बन गया है तो आप चीज़े शुप शुप हो रही है तो जी मैं बाता है क्योंकि जैसे हमने देखा था बारा दिन हो गए आप इसको शुरुआत में तो चांसे भी नहीं लग रहे थे जो मशीन जारी थी खराब हो जारी अब जब से मंदिर स्टैबलिश हुआ है जैसे मुझे यहां के लोग कहते हैं कि तब से सब कुछ शुप हो रहा है देरी हो रही है पर शुप हो रहा है जी महँ सई बात है क्यूंकि पहले से जब देपता का वो नी किया आवान नी किया याद किया शुपल ने फोड़ा जो भी है यहां की हो नी किया तो कुछ भी सुभ नहीं ब एक अटक ही रहते है और जब से इंछो नी पे शुपल फोड़ा और चो टा समंदिर बनाए है तब से ही काम चली रहा है तो आपको उमीद है कि आप ठिपादेगे आप तो हैसे है कि अहीं है और निकल जाएंगे सुरक्षिस निकल जाएंगे बार, आपको क्या लगता है, इस सुरंग के ओपर राडी टॉप है, वहां पे बावा बासु की नाग का मंदिर है, तो अगर अ अगर हम आपके घर में जबरदस्ती आएंगे, कुछ काम करेंगे, तोड़ खोड़ करेंगे, तो आप जायर से बाद आप नाराज होंगे, कि मेरे घर में ऐसे तूट फूट क्यों हो रही है, ठीक है, तो ये बाबाबास की नाक का घर है, यहां पे इनका मुकुट माना जाता है, ठीक है, तो उनके घर में अगर कोई छेड़ खानी हो रही है, तो बाबाबास की नाक कुछ न कुछ तो करेंगे, कि भाई, तुम क्यों कर रहे हो, अगर कर भी रहे हो, तो उसके बदले मुझे कुछ दो, दो कम अल्दा भी है, कि यहां पे मेरे मंदिर इस्तापित करो, जो सरदालू भक्तेगर्ण पहले इस रोड से होके जाते थे, अब वहां पे जो उनको पोजाई नहीं मिलीगा, जो उनका पोजा पाड नहीं होगा, तो जाइक से बात है कि भाबाबास की नाक देटा जो है, रुष्ट हो जाएंगे, ठीक है, तो बाबाबास की नाक ने कह होए थे, तो कहा था कि मेरे एक मंदिर लगा दो, तो कंपनी वालों ऐसा नहीं किया, जिसके कारान से जो है बाबाबास की नाक जो है, रुष्ट हो गये थे, और फिर जो है ऐसी घटनाए हो रही है दिन पड़ते दिन, अब मंदिर बन के है, अब तो हम देख रहे हैं कि ज इतने भी वरकर फसे हुए हैं, उस सकुसल बाहर निकले, ऐसी हम बाबाबास की नाक से कि मलब किरपा बनाते हैं आस्ता, तो कुछ नहीं होगा, सब सकुसल बाहर निकल जाए हुए, तो अब ही देखे तमाम लोग और जितने बार बात करते हैं, आप देखे हाथ जोड लेत यहीं आस्ता है, और खास नाराज़ की बात करते हैं, पहाडों में प्रकरती हो, पहाडों में देव हो, इसलिए तो शायद उत्राखन को देव भूमी भी कहा जाता है ना, कहा जाता है पथर पथर में भगवान है यहां, और जब आप किसी पहाड पर आते हैं, जैसे कि काम शुरू हुआ, तो जो बाबा है, भौकनाग बाबा उनसे अशिरवाद नहीं लिया गया, कहा जाए तो अनुमती नहीं ली गई, काम शुरू कर दिया गया, और उसके भी रोश का यह फल हो सकता है, कि जिस तरीके से यह तमाम लोग फसे, लेकिन क्योंकि वो भगवान ह होते हैं, तो एक मंदिर वहाँ पर अभी टेंपरेरी तोर पर बना है, क्योंकि अभी टरनल का काम भी पूरा नहीं हुआ है, उससे भी इनकी आस्था है, कि भगवान जो है, वो अपनी दया दिखाएंगे, और तो तमाम कर्मचारी, जो तमाम मजदूर यहाँ पर फसे हैं, वो इनहीं की आशिरवात से जल्द से जल्द बाहर आ जाएंगे, आप उत्राखन के किसी भी कोने में जाएं, आप उत्राखन के किसी भी पहाड में जाएं, आपको आस्था प्रतियक्ष रूप में जरूर देखने को मिली और उनसे जुड़ी वी कहानिया भी मिलेंगी, ऐ ऐसी कई कहानिया हो सकती है जिन पर आपको विश्वास ना हो और ऐसी कई कहानिया हो सकती है जो प्रतेक्ष के सामने साथ आपको देखने को मिलती है पर कहा जाता है ना कि आस्था के आगे लॉजिक नहीं चलता तो ये लोगो की आस्था है और लोगो का मानना है कि इस इलाके कि इस पूरे जगहे के इष्ट है और इष्ट की नाराजगी का ये नतीज़ा है अब इष्ट को कह दिया गया है कि जैसे ये टनल पूरा हो गए अच्छा मंदिर बनेगा फिलाल एक टेंपरेरी एक छोटा मंदिर बना है तो जल्द ही उनकी कृपा भी तमाम लोगों पर बरस सेगी